हेलो, कैसे हैं आप लोग? आई होप आप लोग भी बहुत ही अच्छे होंगे। अभी मॉर्निंग का टाइम है। आज मैं टप्पू के लिए बना रही हूँ पिज्ज़ा, रोटी पिज्ज़ा। बच्चे को पिज्ज़ा पसंद आते हैं तो हर हमेशा हम वो मैदे का बना होता है तो उसे बनाकर नहीं दे सकते हैं और वो वेजिटेबल्स भी खाना नहीं चाहते हैं तो क्यों नहीं उनके लिए कुछ हेल्दी बनाया जाए। तो इसीलिए आज मैं बनाऊँगी रोटी पिज़्ज़ा। तो इसमें मैंने शिमला मिर्च, टमाटर, प्याज, आपके घर में जो भी वेजिटेबल्स अवेलेबल हैं वो सारे डाल सकते हैं। तो मैंने पहले रोटी पर टमाटर सॉस लगा लिया है थोड़ा सा, उसके बाद सारी वेजिटेबल्स को डाल देंगे, हल्का नमक डालकर। ये भी बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है अच्छा लगता है, बच्चों को पसंद भी आ जाता है। चीज़ ढेर सारा डाल दूँगी ताकि ये बिल्कुल पिज़्ज़ा के तरह लगे और वो अच्छे से इसे खाए। तो मैंने डाल दिया है चीज़। पैन को गरम करके एकदम गैस को लो फ्लेम पर रखेंगे, उसमें हम रोटी पिज़्ज़ा डाल देंगे और इसे एकदम लो फ्लेम पर ही तब तक ढक कर पकाना है जब तक कि ये पूरी तरह से हो नहीं जाए। तो चीज़ यहाँ मेल्ट हो गई है और मेरा पिज़्ज़ा, रोटी पिज़्ज़ा रेडी है। यहाँ मैं ब्लैक टी बना रही हूँ जीत के लिए। सारा काम तो अभी नहीं हुआ है, लेकिन पहले मैं डब्बों को धो दूँगी। दाल के ये डब्बे हैं, दाल ख़त्म हो गई है तो ख़त्म होने के बाद मैं पहले डब्बों को साफ़ कर लेती हूँ, उसके बाद फिर इनमें दोबारा डालती हूँ। इससे झंझट नहीं रहता है कि एक बार ही बहुत सारे डब्बे साफ़ करने हैं, तो धीरे धीरे करके इसी तरह से मेरा साफ़ हो जाता है। जो भी सामान डब्बे से ख़त्म हो जाती है तो मैं पहले उसे अच्छे से धोकर सुखाकर फिर उसमें रखती हूँ। तो यहाँ मैं पहले साफ़ कर लूँगी, फिर किचन का काम करूँगी ताकि ये धूप में जल्दी से सूखे। उसके बाद नहा कर आने के बाद मैं इसमें डाल दूँगी। मैं जिससे बर्तन साफ़ करती हूँ उसी से डब्बे, जो भी डब्बे होते हैं मैं उसी से उसको साफ़ करती हूँ। कोई अलग से इसके लिए साबुन नहीं रखती हूँ, उसी से साफ़ करती हूँ। तो बहुत अच्छे से ये विम जेल से बहुत ही अच्छे से लिक्विड वाले से ये साफ़ हो जाते हैं। जब किचन साफ़ रहता है तो हम लोग को तो अच्छा लगता ही है, क्योंकि हम लोग का तो अधिकतर टाइम जो हम लेडीज होते हैं उनका किचन में ही बीतता है। तो जब किचन एकदम साफ़ सुथरा अच्छे से हो तो बहुत ही अच्छा लगता है, काम करने में भी अच्छा लगता है।
तो थोड़ा सा मैं पहले लड्डू गोपाल के लिए, उनके भोग के लिए प्रसाद तैयार कर लूँगी। आप बेसन की बर्फ़ी, कभी मैं बेसन का लड्डू बनाती हूँ, एक सप्ताह के लिए बनाकर फ्रिज में स्टोर करके रख देती हूँ कि डेली डेली बनाने का झंझट नहीं रहे। तो इसके लिए मैंने पैन में घी डाल दिया है, बेसन डाल दूँगी। लो फ्लेम पर इसे हल्का ब्राउन होने तक भूनना। ये बहुत जल्दी ही बनकर तैयार हो जाता है। तो भोग के लिए बहुत ही अच्छा रहता है जब भगवान जी को अपने हाथों से बनाकर कुछ भोग लगाया जाता है तो बहुत ही अच्छा लगता है। तो इसके लिए चाशनी बनाना है तो चाशनी बनाने के लिए पानी में चीनी डाल देंगे। चीनी डालकर मैंने गैस पर चढ़ा लिया है। मेरी चाशनी बने, कोई एक या दो तार, तीन तार का चाशनी नहीं बनाना है, बस चीनी पानी डालकर इसे अच्छे से उबाल कर और थोड़ा थोड़ा करके बेसन में डालते जाना है कि ताकि बेसन में गुठली ना पड़े। तो हाथ को जल्दी जल्दी चम्मच से हिलाते हुए बेसन को अच्छे से इसमें ये पूरा चाशनी मिक्स कर लेना है और गैस को एकदम लो फ्लेम पर ही रखना है ताकि ये नीचे तले में सटे नहीं और बेसन का कोई गुठली भी ना बने। तो यहाँ देखिए बनकर रेडी हो चुकी है। अब एक प्लेट में मैं चिकनाई लगाकर बेसन को उसमें निकाल लूँगी और ठंडा होने के बाद इसे अच्छे से चाकू की सहायता से इसे काट कर अच्छे से एक डब्बे में रख कर इसे स्टोर कर लूँगी फ्रिज में। तो ये सप्ताह दस दिन तक चलते हैं आराम से। तो यहाँ मेरा जो भी सामान है ग्रोसरी का उस, उनको मैं डब्बे में रख लूँगी, क्योंकि अच्छा नहीं लगता है कि वो कल शाम में ही सारा सामान आ गया था, रखा हुआ था। तो मैंने सोचा कि मैं रख ही लूँ। जो घर में सामान था मैंने वो नहीं मंगाया है, जो नहीं था सिर्फ वही मंगा रही हूँ, क्योंकि त्योहारों का सीज़न आ गया है, कब क्या बनाना है, कब क्या मूड हो जाए खाने का, क्योंकि त्योहार के मौसम में तो अच्छा लगता है तरह तरह का खाना बनाना, त्योहारों की थाली ही अलग होती है। तो इसीलिए घर में सामान रहना सारा ज़रूरी है। तो यहाँ मैं दाल को भर लूँगी और जो सामान मेरे बच गए हैं तो उनको मैं एक बड़ा जो डब्बा होता है मैं उसमें सारा अच्छे से रख देती हूँ, ताकि जब फिर से सामान ख़त्म हो तो फिर मैं डालती हूँ। तो उस डब्बे में मैं सारा सामान एक ही डब्बे में डालकर डब्बे को अच्छे से बंद करके रख देती हूँ। फिर जैसे जैसे वो ख़त्म होते जाते हैं मैं डाल देती हूँ। तो ये मूंग की दाल डाल।
पीडियाश्योर को मैं ये हॉर्लिक्स वाले डब्बे में डाल दूँगी, क्योंकि इस बार पीडियाश्योर जो है वो एक के जी वाला आया है तो इसका डब्बा मेरे पास नहीं है। इससे पहले मैं जो भी लाती थी तो 200 ग्राम का छोटा वाला लाती थी तो सारा जो डब्बा है वो छोटा है तो इसमें एक के जी आ जाएगा ये हॉर्लिक्स का जो डब्बा है तो इसी में मैं उसे भर कर रख लूँगी। या टाइट है तो अच्छा रहता है। आप लोग को ये छोटा सा ब्लॉग कैसा लगा ज़रूर बताइए। मैं अच्छे अच्छे वीडियो लाऊँगी। आप लोग पहले सब्सक्राइब कीजिए, लाइक।